अरश्कार दोस्तो मेरा नाम है MBS J.S.Wall और आप देख रहें Future is Electric Channel दोस्तो ये चैनल डिडिकेटड है Futuristic Electric Vegas और Technology के बारे में अगर आप हमरे चैनल में पहली बार आए तो प्लीज लाइक कर देना सब्स्राइब कर देना और अगर सोके तो शेर कर देना दोस्तो आगे बढ़ते हैं आज हम बात करेंगे एक ऐसे स्टार्टप की जिसने पैन इंडिया में एक बहुत अच्छा रेपूटेशन विल्ड़ अप किया है जी हाँ दोस्तो हम बात कर रहे है हाइदराबाद बेस टार्टप पियो रेवी कमपनी की फ्लैक्षिप न्यू इलेक्रिक स्कूटर इट्रास नियो दोस्तों company का recently launch किया हुआ ये एक successful और flagship electric scooter model है अगर features और specs की बात करें दोस्तों तो इसमें आपको 1.5 kW की BLDC motor यूज़ की गए है जो आपको 2.2 kW की peak power देती है अगर battery की बात करें दोस्तों तो इस electric scooter में 60 volt 2.5 kWR की portable lithium-ion battery और 18650 के ultra performance cells यूज़ किये गए है दोस्तों इसमें आपको 4 इंच का LCD display मिलेगा जिसमें आप battery percentage और speed देख सकेंगे अगर हम brakes की बात करें दो तो फ्रंट में आपको disc brake मिलेगा और रियर में drum brakes देखने को मिलेगा अपार्ट फ्रंट इस दोस्तों इस electric scooter में आप 412 degrees की gradability मिलेगी जो इसे और दी खास बनाता है अगर हम Pure EV company की बात करें दोस्तों तो यह एक हाइदराबाद बेस टार्टप है जिनका कॉलाबरेशन है IIT हाइदराबाद से company ने R&D में काफी ज़्यादा invest कर रखा है और Pan India में अपना distributor network काफी rapidly ग्रोग किया है दोस्तों इस company की सबसे बड़ी speciality है कि यह अपने electric scooter के लिए in-house lithium-ion battery produce करते है अगर हम range की बात करें दोस्तों तो इस electric scooter में आपको 120 km की decent range देखने को मिलेगी on eco mode आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगर हम design और looks की बात करें तो company ने इस electric scooter में काफी minimalistic design रखा है इसमें आपको 10 इंच के tubeless tires भी देखने को मिलेगी इसका drawback सबसे बड़ा है दोस्तों इसमें आपको board space काफी कम मिलेगा अब सबसे बड़ा ये सवाल आता है कि company ने इस electric scooter को क्या price point पे launch किया है दोस्तों pure EV company ने e-trans new को 78,999 रुपीज पे launch किया है और जो काफी budget oriented भी है आपके क्या thoughts से दोस्तों इस electric scooter और इस company को लेकर अब comment कर दिजे फटा फट से and don't forget to like share and subscribe to my channel future is electric